नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Dussehra या Vijayadashami आज जाने इसका महत्व। अल्पसंख्यक रोजगार योजना के तहत पाँच लाख का लोन लेने के लिए ऐसे करे आवेदन। जमुई के सलेस ने पैरा एशियन गेम्स में जीता गोल्ड मेडल, पीएम मोदी से होगी मुलाकात। बिहार में शिक्षकों की काउंसलिंग पर लगी रोक हटाई गई। ऐतिहासिक जीत के बाद अफगान टीम के खिलाड़ियों ने किया भांगड़ा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Dussehra या Vijayadashami आज जाने इसका महत्व। आज यानी कि 24 अक्टूबर को Dussehra या Vijayadashami है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान श्री राम के द्वारा रावण का वध कर लंका पर विजय प्राप्त की गई थी। इसके अलावा आज के दिन को लेकर यह भी मान्यता है कि मां दुर्गा ने महिषासुर नामक राक्षस का इसी दिन वध किया था। बता दें कि आज के दिन कई स्थानों पर रावण दहन भी किया जाता है। आज के दिन को लोग असत्य पर सत्य की जीत के रूप में भी देखते हैं। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि बीते दिन शाम पाँच बजकर चौवालीस मिनट से प्रारंभ हो चुकी है, जो आज दोपहर तीन बजकर चौदह मिनट तक रही। ऐसे में आज के दिन रावण दहन का शुभ मुहूर्त शाम सात उन्नीस मिनट से रात आठ चौवन मिनट तक है। अल्पसंख्यक रोजगार योजना के तहत पाँच लाख का लोन लेने के लिए ऐसे करे आवेदन। राज्य के युवाओं को रोजगार मिल सके इसको लेकर बिहार सरकार की ओर से कई तरह की योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसके अंतर्गत मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक ऋण रोजगार योजना भी है। बता दें कि इस योजना के तहत बिहार सरकार की ओर से पिछड़े अल्पसंख्यक समुदाय के युवाओं को बिजनेस या startup शुरू करने के लिए पाँच लाख रुपए तक का लोन उपलब्ध करवाया जाता है। हालांकि इस योजना का लाभ केवल Sikh, बौद्ध, Islam, Parsi और Jain जैसे धर्म के अल्पसंख्यक लोगों को ही मिलता है। ऐसे में जो लोग इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं वह कल्याण विभाग या site H T T P S colon slash slash B S M F C dot O R G slash पर जाकर फॉर्म डाउनलोड कर उसे भरकर विभाग को जमा कर दे। इसके लिए आवेदक की न्यूनतम उम्र 18 और अधिकतम 50 साल होनी चाहिए और साथ ही आवेदक बिहार का स्थायी निवासी भी होना चाहिए। वहीं आवेदक बैंक डिफॉल्टर न हो और किसी सरकारी पद पर कार्यरत भी न हो। दरभंगा के फ्लाइट किराए पर संजय झा का बयान। त्योहार के मौसम में दरभंगा एयरपोर्ट से फ्लाइट के टिकट में काफी बढ़ोतरी हो गई है। उसको देखते हुए बिहार सरकार के जल संसाधन मंत्री संजय झा के द्वारा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर एक पोस्ट शेयर कर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया से अपने कुछ सवाल पूछे गए हैं। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि मिथिला के लोगों के लिए इतना महंगा हवाई किराया आखिर कब तक? Dussehra के अगले दिन यानी 25 अक्टूबर 2023 को यदि कोई व्यक्ति हवाई मार्ग से दरभंगा से दिल्ली जाना चाहे तो उसे करीब पंद्रह हजार रुपए, जबकि पटना से दिल्ली जाने पर करीब छह हजार रुपए किराया देने होंगे। यह स्थिति तब है जबकि उड़ान स्कीम के तहत शुरू हुए दरभंगा एयरपोर्ट से दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु जाने आने वाली उड़ानों के एविएशन टरबाइन फ्यूल पर बिहार सरकार सिर्फ एक प्रतिशत टैक्स लेती है। टैक्स में यह छूट पटना एयरपोर्ट के लिए लागू नहीं है। ऐसे में दरभंगा एयरपोर्ट से दिल्ली आने जाने का किराया पटना की तुलना में काफी कम होना चाहिए था। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया से पुनः अनुरोध है कि दरभंगा एयरपोर्ट से आवागमन के लिए लग रहे हवाई किराए पर पुनर्विचार करें और त्योहार के दिनों के लिए किराए की अधिकतम सीमा निर्धारित करें।
पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के लिए नई डेट्स का ऐलान जल्द संभव। Central selection board of constable की ओर से राज्य में सिपाही भर्ती के इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे रिक्त पदों को भरने के लिए 1 अक्टूबर को आयोजित हुई परीक्षा में पेपर लीक होने की वजह से परीक्षा को रद्द कर दिया गया था, जिसके बाद यह परीक्षा 7 और 15 अक्टूबर 2023 को आयोजित की जाने वाली थी, लेकिन इस दिन होने वाली परीक्षा को भी स्थगित कर दिया गया था। ऐसे में अब यही उम्मीद की जा रही है कि बहुत जल्द ही इस परीक्षा को लेकर नई तारीख की घोषणा की जा सकती है। बता दें कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सीएसबीसी की ओर से जल्द ही सिपाही भर्ती के लिए नई एग्जाम डेट्स की घोषणा की जाएगी और इस बार सही ढंग से नकल विहीन परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। जमुई के शैलेश ने पैरा एशियन गेम्स में जीता गोल्ड मेडल, पीएम मोदी से होगी मुलाकात। बिहार के जमुई जिले के अलीगंज प्रखंड के इस्लाम नगर में रहने वाले दिव्यांग एथलीट शैलेश कुमार के द्वारा अपनी खेल का प्रतिभा दिखाते हुए 22 से 28 अक्टूबर तक चीन के हांगझू स्टेडियम में आयोजित पैरा एशियाई गेम्स में ऊंची कूद में बड़ी छलांग लगाकर गोल्ड मेडल अपने नाम कर बिहार और देश का नाम रोशन करने का काम किया गया है। बता दें कि इस प्रतियोगिता में शैलेश कुमार के अलावा मरियप्पन थंगेवेलु ने सिल्वर और राम सिंह पाधियार ने ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर देश का नाम रोशन करने का काम किया है। वहीं अब मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार आगामी 2 नवंबर को शैलेश कुमार की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात भी होनी है। बिहार में शिक्षकों की काउंसलिंग पर लगी रोक हटाई गई। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा विद्यालय अध्यापक पद के लिए अनुशंसित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग के दौरान नाम में भिन्नता की वजह से ओटीपी की समस्या उत्पन्न होने के कारण शिक्षा विभाग के द्वारा ऐसे अभ्यर्थियों की काउंसलिंग पर रोक लगा दी गई थी, लेकिन अब विभाग की ओर से इस रोक को हटा दिया गया है। बता दें कि इस बारे में माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव के द्वारा हस्ताक्षर कर निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं, जिसके मुताबिक अब विभाग की ओर से यह फैसला लिया गया है कि अभ्यर्थियों के आधार नंबर के अनुसार ही ओटीपी प्राप्त हो जाएगा। ऐसे में अब इस सुविधा को देखते हुए संबंधित अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में शामिल किया गया होने का निर्देश दे दिया गया है। मिथिला विभूति स्मृति पर्व समारोह इस कारण से होगा खास। बिहार के मधुबनी जिले में उनतालीसवां मिथिला विभूति स्मृति पर्व समारोह सह मैथिल महासम्मेलन की तैयारी फिर से शुरू हो गई है। बता दें कि इस बार मिथिला विभूति स्मृति पर्व समारोह सह मैथिल महासम्मेलन का आयोजन नगर के कटैया रोड स्थित Shri Leeladhar plus two high school के विशाल प्रांगण में आगामी 24, 25 और 26 नवंबर को आयोजित किया जाएगा। मालूम हो कि इस आयोजन में मिथिलांचल और मधुबनी के उज्जवल भविष्य और अपने अच्छे कामों के लिए जाने जाने वाले शख्सियत को मिथिला शिखर सम्मान और मिथिला गौरव सम्मान से सम्मानित किया जाता है। बता दें कि इस समारोह का आयोजन तीनों दिन शाम 7 बजे से शुरू किया जाएगा।
बस की उम्र तय करेगी इसकी रोज की रनिंग। बस से यात्रा करने के दौरान यात्रियों को किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो, इसको लेकर अब बस की उम्र के आधार पर यह तय किया जाएगा कि बस रोजाना कितने किलोमीटर चलेगी। इसके लिए श्रेणियां भी तय की गई हैं, जिसमें पहली श्रेणी के तहत 5 से 10 साल पुरानी बसें हर रोज अधिकतम 600 किलोमीटर ही चलाई जाएंगी। वहीं दूसरी श्रेणी के तहत 10 से 15 साल तक की बसों के लिए प्रतिदिन परिचालन की सीमा 400 किलोमीटर निर्धारित की गई है। इसके अलावा तीसरी श्रेणी के तहत 15 साल से पुरानी बसें प्रतिदिन महज 100 किलोमीटर की यात्रा कर सकेंगी। वहीं इसके अलावा अगर मंजिल की दूरी 250 किलोमीटर से ज़्यादा हो तो दो चालकों का उपयोग किया जाए और इसके साथ ही अधिकृत एजेंट से ही वाहन की टिकट बुकिंग सरकार द्वारा निर्धारित दर पर की जाए। स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय में विशेष बोर्ड तय करेगा पाठ्यक्रम। स्वास्थ्य विभाग के द्वारा विश्वविद्यालय से संबंधित प्रथम परिनियम जारी कर यह जानकारी दी गई है कि बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के अधीन सीनेट सहित कुल आठ तरह के प्राधिकार होंगे, जिसमें परीक्षा, शैक्षणिक संस्थानों को संबद्धता प्रदान करने से लेकर कर्मचारियों की बहाली के लिए अलग अलग बोर्ड होंगे। इसके अलावा विश्वविद्यालय में होने वाली खर्च की निगरानी के लिए भी एक बोर्ड होगा। बता दें कि विभाग के द्वारा जारी किए गए परिनियम तत्काल प्रभाव से लागू हो गए हैं। विभाग के अनुसार विश्वविद्यालय में एक सीनेट होगा, जिसके पदेन सदस्य के तौर पर कुल सचिव होंगे। इसके अलावा विश्वविद्यालय का एक कार्यकारिणी परिषद भी होगा, जिनके पास विश्वविद्यालय के प्रशासन से संबंधित सभी शक्तियां होंगी। हर विभाग का एक पाठ्य बोर्ड होगा। राजद विधायक के औचक निरीक्षण में खुली स्वास्थ्य विभाग की पोल। राजद विधायक चेतन आनंद के औचक निरीक्षण के दौरान शिवहर के सदर अस्पताल से बिहार की स्वास्थ्य व्यवस्था की पोल खुलती एक तस्वीर सामने आई है, जिसे जानकर वो दंग रह गए। दरअसल महिला डॉक्टर की जगह उनके पति ड्यूटी पर तैनात थे। जैसे ही इस बात की जानकारी राजद विधायक चेतन आनंद को मिली, उन्होंने सीधे सिविल सर्जन को फोन लगाया और इस बात की जानकारी दी और साथ ही जिले के डीएम से भी बात की और पूछा कि ऐसे लोगों पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि इस तरह की लापरवाही किसी भी कीमत पर बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। रामलीला देखने पहुंचे Lalu yadav ने कही ये बात। बीते दिन आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अपने बड़े बेटे और बिहार सरकार में पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव के साथ महानवमी पर कन्या पूजा के बाद गांधी मैदान के पास स्थित कालिदास रंगालय में रामलीला देखने पहुंचे। इस दौरान Lalu yadav के द्वारा कहा गया कि मैं मां अम्बे से प्रार्थना करता हूं कि मुल्क से अत्याचार दूर हो। Dussehra में असत्य पर सत्य की जीत हुई थी। मां से प्रार्थना करता हूं कि देश में फैले असत्य पर सत्य की ही जीत हो और देश से अत्याचार अनाचार दूर हो। इसके साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि जल्द ही सात दशमलव पाँच करोड़ रुपए खर्च कर कालिदास रंगालय का स्वरूप जल्द बदला जाएगा। उन्होंने कहा कि तेज प्रताप यादव कृष्ण भक्त हैं, मुझे बिना बताए दोस्तों के साथ वृंदावन चले जाते हैं। मैंने कई बार जहाज से जाने के लिए कहा, लेकिन मानता ही नहीं। आजकल का लड़का सब कहाँ किसी की सुनता है, बेटा है तो कह ही नहीं सकते हैं।
शहीद अमिताभ बच्चन के परिवार वालों से मिलने पहुंचे सम्राट चौधरी। बीते दिन बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी वैशाली में अपराधियों की गोली से शहीद हुए पुलिसकर्मी अमिताभ बच्चन के परिवार वालों से मुलाकात करने के लिए मुंगेर स्थित पैतृक गांव भदौरा पहुंचे, जहां उन्होंने जवान के तैलीय चित्र पर पुष्पांजलि अर्पित कर परिवार वालों को साहस दिया। वहीं उन्होंने इस दौरान कहा कि इस गांव के लिए ये गर्व की बात है कि यहां के बेटे ने अपराधियों से लोहा लेते हुए अपने प्राण गंवा दिए और शहीद हो गए। उन्होंने कहा कि अमिताभ बच्चन की याद में एक शहीद द्वार बनाया जाएगा, जो शहीद अमिताभ बच्चन द्वार के नाम से जाना जाएगा और इसके साथ ही उनके नाम से गांव में उनकी मूर्ति और एक पुस्तकालय का भी निर्माण किया जाएगा। उन्होंने कहा कि बिहार में इस तरह की कानून व्यवस्था सरकार के लिए एक चिंता का विषय है। इससे बड़ी दुर्गति की बात क्या हो सकती है कि आज पुलिस वाले की हत्या हो रही है। जब हमारे पुलिस लोग ही मारे जा रहे हैं तो हम लोगों की रक्षा का क्या होगा। तेजस्वी यादव के बीजेपी पर हमले को लेकर जीतन राम मांझी का पलटवार। बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा पटना से जापान जाने के दौरान पटना एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया था कि छत्तीसगढ़, राजस्थान, एमपी, तेलंगाना और मिजोरम के विधानसभा चुनाव में बीजेपी की हार तय है, बीजेपी घबराई हुई है। वहीं अब तेजस्वी यादव के इस बयान पर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा पलटवार किया गया है। उनको अपने आवास पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि अपने कार्यकर्ताओं का मन बहलाने के लिए, खुश करने के लिए, मनोबल बढ़ाने के लिए तेजस्वी यादव ऐसा कह रहे हैं। इन सब पांच राज्यों में नरेंद्र मोदी की सरकार बनेगी, क्योंकि नरेंद्र मोदी का कोई विकल्प नहीं है। भारत की जनता अब समझ चुकी है कि एनडीए गठबंधन के अलावा कोई विकल्प नहीं है। उन्होंने कहा कि चले थे चौबे बनने की भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे, सभी दल एक होकर बीजेपी का सामना करेंगे, लेकिन आज स्थिति क्या है, ताश के पत्ते की तरह सब बिखर गए हैं। ऐतिहासिक जीत के बाद अफगान टीम के खिलाड़ियों ने किया भांगड़ा। ICC one day world cup 2023 के 22वें मैच में अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को 8 विकेट से पटखनी दी। यह वनडे में पहला मौका रहा जब पाकिस्तान को अफगानिस्तान ने हराया। बाबर आजम की टीम पाकिस्तान ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और कुल दो सौ बेरासी रन बनाए, जिसका पीछा करते हुए अफगानिस्तान की टीम के द्वारा उनचास ओवर में दो विकेट खोकर लक्ष्य हासिल कर लिया गया। वहीं अब एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें अफगानी खिलाड़ी मैच में मिली धांसू जीत के बाद ड्रेसिंग रूम में जमकर थिरकते हुए जश्न मनाते हुए देखे जा रहे हैं। इस वीडियो में सबसे ज्यादा अफगानिस्तान टीम के सबसे ज्यादा सीनियर प्लेयर राशिद खान महफिल लूटते नजर आ रहे हैं। अब यह वीडियो काफी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव शून्य आठ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव एक रुपये और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज़्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात चार रुपये प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन छः रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कोनर शर्मा, उमेश रसदेव, मुटुर रंगीला, पप्पू कुमार, भान प्रकाश मौर्य, पवन सिंह, जयशिका गुप्ता, मोहम्मद फहीम, कृष्ण कुमार यादव, पार्वती रॉय, कृष्णा कुमार, राजेश कुमार, सिद्धार्थ कुमार, राजकिशोर महतो, अर्जुन रमा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Vijayadashami के मौके पर आप अपनी ओर से सभी को क्या संदेश देना चाहते हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।